भारतीय रेल का विकास और विस्तार करने के लिए स्थापित कंपनी पर रेल विकास निगम कंपनी को वर्तमान में 160 करोड़ का ऑर्डर प्राप्त हुआ है और साथ में इस स्टॉक को कुछ महीनों से लगातार अच्छे पैसे ऑर्डर भी प्राप्त हो रहे हैं। इस कंपनी में पिछले एक साल में 213 परसेंट रिटर्न प्राप्त करके दिए तो पिछले छह महीने में भी 112 परसेंट के शानदार रिटर्न कंपनी ने निवेशकों को प्राप्त करके दिए हैं। चौथी तिमाही में शानदार प्रदर्शन। कंपनी ने अपनी चौथी तिमाही में शानदार प्रदर्शन करते हुए नेट सेल्स और नेट प्रॉफिट में काफ़ी अच्छी बढ़ा हासिल की है, क्योंकि पिछले हुए किसी भी तिमाही में कंपनी ने सबसे अधिक तीन सौ सत्तर दशमलव शून्य नौ करोड़ का नेट प्रॉफिट हासिल किया था, लेकिन वर्तमान में कंपनी ने चार सौ तैंतीस दशमलव तीन दो करोड़ का शानदार नेट प्रॉफिट हासिल किया है। कंपनी को वर्तमान में 160 करोड़ का ऑर्डर। कंपनी के मिली जानकारी के अनुसार कंपनी में सबसे कम बोली लगाने वाली कंपनी के तौर पर एक सौ साठ दशमलव शून्य आठ करोड़ का ऑर्डर कंपनी को ईस्ट कोस्ट रेलवे से प्राप्त हुआ है, जिस कारण अगर हम देखें तो इस कंपनी का शेयर मार्केट में बावन वीक हाई लेवल चार सौ चौबीस दशमलव नौ पाँच का तो बावन वीक लो लेवल एक सौ सोलह दशमलव एक पाँच रुपये का है। तो साथ में कंपनी की प्रमोटर्स की होल्डिंग बहत्तर दशमलव आठ चार प्रतिशत की वर्तमान में दर्ज है। दस जून 2024 को मिला था ऑर्डर। कंपनी को इससे पहले सेंट्रल रेलवे के ओ एच ई मॉडिफिकेशन वर्क के तहत नागपुर डिवीजन सेंट्रल रेलवे के तहत एक सौ अड़तीस दशमलव चार पाँच करोड़ का ऑर्डर प्राप्त हुआ था। वह ऑर्डर कंपनी को 24 महीने में पूरा करना है और कंपनी को 10 जून 2024 को ऑर्डर प्राप्त हुआ था। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।